नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़ Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबर।
राजधानी Bhopal में एक छह साल की मासूम को आवारा कुत्तों ने नोच दिया। बच्ची ई सिक्स वर्धमान ग्रीन पार्क के पास अशोका गार्डन में अपने घर के सामने खेल रही थी। कुत्तों ने पैर में गहरे घाव कर दिए। पड़ोसियों ने दौड़कर उसे बचाया। बच्ची को हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। दो महीने पहले Bhopal में आवारा कुत्तों ने चार साल की बच्ची को नोच डाला था। यह मामला भी काफी सुर्खियों में रहा था। अब फिर से मासूम बच्ची कुत्तों का शिकार हो गई। यह घटना शुक्रवार शाम की है। अशोका गार्डन के आशीष वर्मा की छह वर्षीय छोटी बेटी निमिशा घर के बाहर खेल रही थी। तभी तीन चार कुत्तों ने निमिशा को घेर लिया। पिता आशीष ने बताया, कुत्तों ने निमिशा को जमीन पर गिरा दिया और काटने लगी। तभी पड़ोसियों और परिजनों ने दौड़कर कुत्तों को भगाया। बावजूद कुत्तों ने पैर में काट लिया। गहरा जख्म होने से निमिशा को प्राइवेट हॉस्पिटल में लेकर गए, वहां इसका इलाज किया गया। कुत्तों की बढ़ती संख्या और बच्ची के साथ हुई घटना के बाद आशीष ने नगर निगम से शिकायत की। इसके बाद शनिवार सुबह नगर निगम की टीम कॉलोनी में पहुंची और करीब दस कुत्तों को पकड़ा। इस दौरान एक एन जी ओ के कुछ सदस्य वहां पहुंच गए और कुत्तों को पकड़ने पर हंगामा करने लगे। इस पर रहवासियों ने उन्हें जमकर लताड़ लगा दी।
आप देख रहे थे अब तक की खास खबर। और खास खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।